बड़ी खबर आपको बता दें इरान ने का है कि वो किर्मान में हुए आतल की हमले का जवाब जल्दी देगा इरान ने इस हमले के लिए इसरेल और अमेरिका को दोश्टी छेराया है इस حملے की जमेदारी IS-IS ने ली है किर्मान में आत्मगाती धमाके हुए थे जिस में मरने वालों की तादाद क्यान में पहुंच चुकी है ईरान ने कहा कि वो इस हमले के लिए जमेदार ताकतों को छोड़ेगा नहीं तो आपको बता दें कि किस तरीके से किर्मान की ओर से ये पूरा बयान सामने है अब इरान ने अब तक जो भी धमकी दी उसे इसरेल और अमेरिका बहुत जादा परेशान है यमन का मिलीशिया हूती अब इरान की इसी इरादे को पूरा करना चाहता है पूती में द्रोहियों ने अमेरिका से कह दिया है कि अगला हमला बहुत खतरनाक होगा वह अमेरिका कैसे बचेगा इसके लिए वो भारत के कमांडो ओपरेशन से बहुत कुछ सीख सकता है ये वो वीडियो है जिसे देखकर बाइडन हिम्मत जोटा सकते हैं ये वो वीडियो है जो अमेरिका का डर खत्म कर सकता है ये वो वीडियो है जिसे देखकर भारत पूरी दुनिया के सामने मिसाल बन गया है ये वो वीडियो है जिसे देखकर अमेरिका के मशूर सील कमांडो भारत के मार्कोस कमांडो से सीख सकते हैं देखिए कैसे भारतिय नेवी के कमांडो एक अगवा हुए जहाज की तरफ बढ़े कमांडो जहाज पर सबार होते हैं और चारों तरफ फैल जाते हैं एक एक कोने की तलाशी लिजाती है जहाज पर कबजा करने वालों को ललकारा जाता है और फिर ऑपरेशन जीत लिया जाता है पूरी खबर ये है कि भारती नौसेना के मारकोस कमांडो ने सिर्फ दो घंटे के अंदर एक कारगो जहाज को मुसीबत से बचा लिया मारकोस यानी मरीन कमांडो इस फोर्स ने सोमालिया के समुद्री लुटेरों में दहशत पैदा करती भारत के इस कमांडो टीम ने ऐसा ओपरेशन चलाया कि समुद्री लुटेरे भाग खड़े हुए और कारगो जहाज पर बंधक बनाये गए 21 लोग छोड़ा लिये गए इस कमांडो ओपरेशन में भारती नौसेना ने उत्तरी अरब सागर में लाइबेरिया के जंडे वाले मर्चंट शिप एमवी लीला शिप को बचा कर दिखाया है इस कमांडो ऐक्षन में इंडियन नेवी के स्पेशल समुद्री कमांडो फोस मार्कोस पूरी दुनिया को बता रही है कि समंदर में दुश्मनों से कैसे लड़ा जाता है ये जान की बाजी लगाने जैसा है दुश्मन की गोलियों का सामना करने जैसा है भारत ने इस जहाज को बचाने के लिए पूरी ताकत लगा दि लाइबेरिया के जंडे वाले मर्चंट शिप एम वी लीला शिप को बचाने के लिए सिर्फ मार्कोस कमांडो ही तैनात नहीं किये गए इसमें P-8I टोही विमान भी शामिल रहा इसमें अमेरिका से ही खरीदा गया MQ-9B प्रेडेटर ड्रोन भी शामिल हुआ ओपरेशन से पहले ओपरेशन के दौरान जहाज पर बराबर नजर रखी गए और फिर जब भारत के मार्कोस कमांडो ही एम वी लीला जहाज पर चड़ाई की तो जीत भारत की होज़ी इस जहाज के आसपास कहीं मतलब 5-6 धाउज और फिशिंग बोट्स होगे रहे थे तो उनका भी डिटेल्स होगे रर्कॉट किया गया तो इससे उनका confidence था कि pirate attack हुआ है और कोई जानकर ही नहीं था कि pirate on board है नहीं है इसके बारे में ज्यादा information नहीं था क्योंकि crew स्रेडल के अंदर थे और उनको भी ज्यादा information नहीं था तो इतने में हमने डिसाइड किया कि जैसे second PA tie जाके इसको जो फर्स PA tie है उसको on the spot रिलीव करेगा और उसके बाद एक sea guardian भी जाएगा ताकि वो situation को monitor करे और वीडियो अगर हमें रिले कर सके सवाल है कि ऐसी हिम्मत अमेरिका क्यों नहीं दिखा पाया जो इस सुवक्त लाल सागर में मौजूद होने के बावजूद यमन के हूथी विद्रोहियों से घबराया हुआ है क्या अमेरिका के seal कमांडो भारत के मार्कोस कमांडो से कमजोर है क्योंकि यहां तो मार्कोस कमांडो ने दो घंटे में ऑपरेशन करके दिखाया है भारत ने हर टेक्नलोजी और मिलिटरी पावर का इस्तिमाल करके समुद्री लोटेरों को डरा दिया भागा दिया अमेरिका तो खुद को सुपर पावर कहता है आखिर उसका कहरिया हूथी विद्रोहियों को देखकर लाल सागर से क्यों भाग गया जब घाजा में इसरैल की बंबारी चल रही है जब लिबनान बॉर्डर पर इसरैल और हेजबुल्ला की टक्कर हो रही है तब हिंद महा सागर के एक पश्यमी कोने में इस सुपर तूफान मचा हुआ है हालात बहुत ज़्यादा खराब है और अब यहां युद्ध का ऐसा खत्रा है कि सवाल खड़े होने लगे है कि क्या अमेरिका यमन के हूथी विद्रोहियों से डर गया है यह सवाल इसलिए क्योंकि उसके फैसले तो यही साबित करते है इस वक्त अमेरिका को एशिया के तीन इलाकों में चैलेंज बिल रहा है इसलिए अमेरिका ने अपनी नौसे ना लाल सागर में तैनात की होई है यमन के हूथी विद्रोहियों ने कह दिया है कि जो भी लाल सागर में अमेरिका के साथ आएगा उस पर हमलाज जरूर होगा हूथी विद्रोहियों के टार्गेट दो हैं पहला है इसरेल और दूसरा है अमेरिका हूथी विद्रोयों ने इसरेयल के शिप को टार्गेट करना शुरू कर दिया है वो अमेरिका को भी अपना दुश्मन नंबर दू मानता है अमलियत इस्तिहदाफ लिसफीनत सी इम ए सी जी इम तेज कानत मुत्जिह इला मौनि फलस्तीन मुछतला इन आमलियत लिस्तिहदाफ जात बगद रफ़ तागम लिस्तिहाबत लिनिदाए टल गोहत लिहरीत लिमनी ए बिमए फी दालिकार रसाईल टहदीरियत नारीयत हूथी विद्रोही लगातार असरेयल पर हमला कर रहे है वो क्रूस मिसायल भी फाइर कर रहे है बैलिस्टिक मिसाइल से भी इसरेल के दक्षने इलाखे पर अटेक कर रहे हैं साथ में इसरेल और अमेरिका को लगातार धमकिया दे रहे है यमन के हूथी विद्रोहियों ने 15 देशों को ललका रहा है यानि हूथी विद्रोहियों ने 15 देशों से युद्ध लड़ने की तैयारी कर ली है इसमें अमेरिका और इस्रेल के अलावा और सिंगापूर भी ये अमेरिका को जबाब है जिसने लाल सागर को हूथी प्रूफ बनाने के लिए ऑपरेशन प्रोस्पेरेटी गार्डियन के शुर्बात की है लिता हा मनाफिज मुरूर वाबूर बर्री ये लिता हर्रक मिएात अलाफ मिन अबनाए श्याब लिल्जहाद फि फिलस्तीन जहो जिहाद मुदबस वामल अजीम वमोगिफ हग अमेरिका ने जब से इस मल्टी नैशनल फोर्स को बनानी की पहल की है वो हूथी विद्रोहियों के टार्गेट पर आ गया है और हैरत है कि अब तक वो उनको डराने में नाकाम रहा है हूथी विद्रोहियों ने कह दिया है कि वो अब इन देशों के जहाजों को टार्गेट बना सकता है और ऐसा वो लाल सागर में करेगा ऐसा वो आदेन की खाड़ी में करेगा ये वो देश हैं जो अमेरिका के उस गड़बंधन का हिस्सा बन चुके हैं जो लाल सागर में हूथी विद्रोहियों के हमले को नाकाम करना चाहते हैं और इसके लिए ये गड़बंधन यमन पर हमला करने की भी धमकी दे रहा है दरसल अमेरिका को डर है कि लाल सागर में उसके जहाज डुबू दिये जाएंगे अमेरिका को डर है कि यमन के हूथी विद्रोहियों से उसका युद्ध शुरू हो चुका है अमेरिका को डर है कि अगर हूथी ने एंटी शिप मिसाइल मारी तो उसका कैरियर डूप जाएगा हूथी विद्रोहियों से इस्रेल के बाद अब अमेरिका को भी खत्रा बढ़ गया है हूथी विद्रोही दिखा चुके हैं कि वो जहाज पर कैसे कबजा करते हैं वो कैसे इस्रेल से जोड़े जहाजों को टार्गेट कर रहे हैं ये हेलिकॉप्टर वाला ओपरेशन इसका सबूत है इस हेलिकॉप्टर के पिछले रैम्प वाले दर्बाजे पर दो जंडे लगे हैं एक है यमन का जंडा और उसके नीचे है फिलिस्तीन का फ्लाग ये लाल सागर है दुनिया इसे रेड सी के नाम से जानती है देखिए रेड सी में क्या हुआ हेलिकॉप्टर किसी तरह जहाज की रफ्तार से रफ्तार मिला कर आगे बढ़ता है और इस शिप पर उस जगे पहुंचता है जहां ये जहाज पर उतर जाए लेकिन अचानक इस हेलिकॉप्टर से कमांडो निकलने शुरू हो जाते हैं जहाज पर हमला होता है और ये कमांडो जहाज पर कबजा करना शुरू कर देते हैं एक के 47 और बाकी हत्यारों से लैस ये कमांडो जहाज पर आगे बढ़ते हैं हेलिकॉप्टर फॉरन जहाद से ओड़ जाता है क्या हो रहा है किसी को नहीं माले ये कमांडो जल्दी से जहाज के ब्रिज की तरफ बढ़ते हैं ब्रिज यानि वो जगए जहां से पानी के जहाज को कंट्रोल किया जाता है शिप के स्टाफ की तरफ राइफल तानी ये सभी हमलावर जहाज के ब्रिज में दाखिल होते हैं और फिर टू मेंबर हैंडस अप करके हमलावरों के स्कीन के आगे सरेंडर कर देते हैं शिप के ब्रिज पर कंट्रोल करने के बाद इन हमलावरों का कपज़ा बाकी जहाज पर होने लगता है ऐसे हमलों को रोकने में अमेरिका और यॉर्प के देश नाकाम साबित हो हैं अमेरिका सुपर पावब होने के बावजूद हूथी विद्रोहियों का सामना नहीं कर पा रहा यमन के हूथी विद्रोहियों जब किसी जहास पर कबजा करते हैं या उस पर हमला करते हैं तो उसे चारो तरब से उनकी स्पीड बोर गेड लेती है और फिर जहास उनके कंट्रोल में आ जाता है ऐसे में भारत के कमांडो आपरेशन को देखकर अमेरिका सीख सकता है भारत ने बता दिया है कि जहास पर खबजा हों तो कैसे लड़ा जाता है लेकिन अमेरिका ये हम्मत हूथी विद्रोईयों के खिलाफ दिखाने में अब तक नाकाम रहा है और इसका खामियाजा अब इसरेल ही नहीं पूराई चुरब भगत रहा है यमन के हूथी विद्रोई जो घाजा पर इसरेल की बंबारी रुपाने के लिए इसरेल के जहासों जा उसके लिए माल ले जा रहे कारगो शिप को टार्गेट कर रहे है और अब उन्होंने अमेरिकी नौसेना के जहासों पर हमला करने की कसम खाई है फिलहाद, हूथी इसरेल से जोड़े जहासों को निशाना बना रहे है उन्होंने इसरेल से जोड़े जहासों के खिलाफ ना सिर्फ हमले किये बलकि उनको अगबा भी किया है इन हमलोंने कई कम्पनियों को माल की आबा जाही रोपने पर भी मजबूर किया है इसी वज़े से अब कार्गो जहाज अदन की खाड़े और लाल सागर के करीब भी नहीं आना चाहते हैं यहीं से एशिया की तरफ से यूरप को रास्ता जाता है दुनिया की सबसे एहम शिपिंग लेन मिस्र के स्वेज कैनाल से गुजरती है अगर इस शिपिंग लेन की तरफ लाल सागर से होता हुआ जारहा रास्ता ब्लोक हो जाता है तो ये रास्ता 6,000 किलोमेटर लंबा हो जाएगा क्योंकि तब समुद्री जहाजों को अफ्रीका का चक्कर लगाकर योरप महुँचना होगा अगर इस राइल जाना है तो रास्ता 10,000 किलोमेटर तक जादा हो जाएगा तीन से पांच दिन का सफर और लंबा हो जाएगा ज्यादा फासला यानि ज्यादा लागर, ज्यादा वर्ट और कारोबार पूरी तरह चौपर यही है यमन के हूथी वे द्रोहियों का ठार्गेट क्योंकि वो घाजा में बंबारी का बतला इस राइल के जहाजों को बना कर करना चाहते हैं और ऐसा उन्होंने करना शुरू भी कर दिया है ऐसे में भारतिय नौसेना का वीडियो अमेरिका के लिए एक सबक है यह वीडियो देखकर बाइडन चाहें तो अपनी नेवी को ओडर दे सकते हैं यह वीडियो देखकर अमेरिका अपना डर खत्म कर सकता है यह वीडियो देखकर अमेरिका के मशूर सीय कमांडो भारत के मार्कोस कमांडो से ओपरेशन करना सीख सकते हैं भारत के मारकोस डेश के शक्तिशाली कमांडो फोर्स में सेरीन. 1987 में बने मारकोस बहुत ही तेजी से आपरेशन करते हैं, यहने अमेरिका के नेबी सील्ज की तर्श पर ही तयар किया गया था. लेकिन हैरत की बात ये है कि आज ये ऐसे ऐसे आपरेशन को अजाम दे रहे हैं जो खुद अमेरिका लौच करने से खबराने लगा है। अगले 38 घंटों के अंदर लाल सागर, यमन और इसरेल के बीच इतनी चिंगारी नजर आ रही है कि पूरा पश्यमेशिया घाजा के बाद दूसरे युद्ध में डूप सकता है घाजा में चल रही जंग के बाद दुनिया में कारोबार के लिहाज से हालात कितने गंभीर हो चुके हैं इसका खत्रा सब महसूस करने लगे हैं इस्रेयल ने दुनिया के प्लेशर के सामने जुकने से मना कर दिया है लहाजा अब हूथी विद्रोही जिनकी एरान से बेहत करीबी है उन्होंने इस्रेयल के शिप को टार्गेट करने का फैसला किया है वो जानते हैं कि उनके करीब से गुजरती शिपिंग ले दुनिया की लाइफ लाइफ लाइन है और यहां पर हमला करने का मतलब इस्राइल और अमेरिका के गले पर हमला करने जैसा है देखा जाए तो अब लाल सागर में अमेरिका अकीला पड़ गया है क्योंकि जब अमेरिका घबराया हुआ है तो बाकी छोटे देश कैसे हूथी वे द्रोहियों के एंटेशिप मिसाइल का सामना करेंगे ये सबा अब बाइडन से पूछे जा रहे हैं अमेरिका ने जब से हूथी वे द्रोहियों को टार्गट किया है उसके दस लड़ाके मार गिराएं तब से कहा जा रहा है कि खून खून हुआ लाल सागर नए वार्जोन में अब मचने वाला है महा बबंडर